Jharkhand home guard welfare association के पलामू जिला इकाई ने दिन गुरुवार को ड्यूटी का बहिष्कार करते हुए जिला मुख्यालय मेदिनीनगर के पुलिस लाइन में सभी होमगार्ड जवानों ने अपनी राइफल और गोली जमा करा दिया है। आपको बता दें कि नौकरी की स्थायीकरण की मांग को लेकर पहले से ही झारखंड home guard welfare association धरने पर बैठा हुआ है। अब पलामू ने भी अपना नैतिक समर्थन दे दिया। एसोसिएशन के संगठन सचिव जितेंद्र कुमार जी ने कहा कि होमगार्ड जवान 8 मार्च से रांची विधानसभा के समक्ष अनिश्चितकालीन धरने पर बैठे हैं। ड्यूटी नहीं होने के कारण हम लोग भुखमरी के कगार पर आ गए हैं। जब तक हेमंत सरकार हमारी मांगों को पूरा नहीं करती, तब तक ये धरना जारी रहेगा।
SWADESH VAANI.